Hello everyone, welcome back to my channel. सक्षमता पास जितने भी शिक्षक हैं उनके पोस्टिंग के लिए रिक्तियों की एंट्री जो है वो शुरू हो गई है। राज्य में सक्षमता परीक्षा पास नियोजित शिक्षकों की पोस्टिंग यानी स्कूल आवंटन के लिए शहरी क्षेत्र के सरकारी स्कूलों में रिक्त पदों की सॉफ्टवेयर में एंट्री शुरू हो गई है। सॉफ्टवेयर में रिक्त पदों की एंट्री स्तरवार एवं विषयवार शुरू हुआ है। शिक्षा विभाग द्वारा तय शेड्यूल के तहत सरकारी स्कूलों में रिक्त पदों की सॉफ्टवेयर में एंट्री का कार्य सोमवार से शुरू हुआ है। शेड्यूल के मुताबिक संबंधित प्रमंडल के संबंधित जिलों के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी अपने जिले में खाली पड़े पदों की स्तरवार एवं विषयवार एंट्री सॉफ्टवेयर में कराने के लिए यहाँ शिक्षा विभाग में हाजिर हो रहे हैं। यह कार्य 22 अप्रैल तक पूरा करने का लक्ष्य है। शेड्यूल के मुताबिक सोमवार को पूर्णिया प्रमंडल में पड़ने वाले जिलों के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी शिक्षा विभाग में हाजिर हुए थे। मंगलवार को कोसी एवं भागलपुर प्रमंडल के जिलों के लिए जिला कार्यक्रम पदाधिकारी पहुंचे। 17 अप्रैल को मुंगेर प्रमंडल, 18 अप्रैल को दरभंगा प्रमंडल, 19 अप्रैल को तिरहुत प्रमंडल, 20 अप्रैल को मगध प्रमंडल, 21 अप्रैल को सारण प्रमंडल एवं 22 अप्रैल को पटना प्रमंडल के जिलों के सरकारी स्कूलों की स्तरवार एवं विषयवार रिक्तियों की सॉफ्टवेयर में एंट्री की तिथि तय है। आपको याद दिला दूं कि सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों का स्कूल आवंटन काउंसलिंग के बाद होगा। चुनाव आयोग से अनुमति नहीं मिलने की वजह से काउंसलिंग पर चार काउंसलिंग जो है वो चार जून के बाद होगी। सक्षमता परीक्षा तकरीब में तकरीबन एक लाख सतासी हज़ार छः सौ पंद्रह नियोजित शिक्षक उत्तीर्ण हुए हैं। इनमें ग्यारहवीं एवं बारहवीं कक्षा के तिरपन सौ तेरह, नौवीं एवं दसवीं कक्षा के बीस हज़ार तीन सौ चौवन, छठी से आठवीं कक्षा के बाईस हज़ार नौ सौ इकतालीस एवं पहली से पाँचवीं कक्षा के एक लाख उनचालीस हज़ार दस शिक्षक है। ये सभी विशिष्ट शिक्षक बनने वाले हैं। इन शिक्षकों से सक्षमता परीक्षा का फॉर्म भरते वक्त ही तीन जिलों के ऑप्शन लिए गए थे। इन शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा में मिले अंक एवं आरक्षण के आधार पर जिला आवंटित किए जा किए गए। तो शिक्षकों का जो है रिक्ति अपलोड होना शुरू हो गया है। जैसा कि पत्र जारी हुआ था जिसमें शेड्यूल दिया गया था, उस शेड्यूल के अनुसार जो है डीपीओ वहाँ के उस ज़िले के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना वाले विभाग में हाजिर हुए और मंगलवार को कोसी प्रमंडल का एवं भागलपुर प्रमंडल का के पहुँचे थे और 17 अप्रैल को आज मुंगेर प्रमंडल का होगा। ठीक है, तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मिलते हुए फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।